हेलो वेलकम गाइस, स्वागत है आप सभी का हमारे एक और नए video में। दोस्तों ये video बहुत ही कमाल का और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने जा रहा है, क्योंकि आज के इस video में हम जिस क्वेश्चन पे बात करने वाले हैं ये question board exam point of view की तरफ से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। मोस्टली एग्जाम में seven out of ten time ये क्वेश्चन पूछा ही जाता है। तो आइए फटाफट से इस क्वेश्चन को समझते हैं कि ये क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन है explain the process of formation of complex protein. Complex protein बनाने का जो process है उसी process को हमें एक्सप्लेन करना है और ये आराम से पाँच मार्क्स का क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम में पूछा जाने वाला है। तो आइए यार फटाफट से इसका आंसर देख लेते हैं कि हमें इसे सोल्यूशन में क्या लिखने का है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे तुम लोग को बता देना चाहता हूँ कि protein synthesis का मतलब होता है प्रोटीन को बनाना, सिंथेसिस मतलब होता है किसी चीज को प्राप्त करना, बना लेना। ये जो process होता है ये process को कहते हैं central dogma. मतलब protein synthesis जो process है इस process को हम लोग central dogma नाम से जानते हैं। तो एग्जाम में कभी-कभी ऐसे भी क्वेश्चन आ सकते हैं कि explain the central dogma and define central dogma. तो आप लोगों को वही सेम आंसर लिखना है जो आप यहाँ पे पढ़ने वाले हैं। अब देखते हैं अगला पॉइंट। ये जो central dogma है ये हमको एक्सप्लेन करने वाला है कि किस तरह जेनेटिक इन्फॉर्मेशन का यूज करके जो dna है वो आरएनए की मदद से प्रोटीन को बनाने वाला है। आपकी जानकारी के लिए मैं ये बता दूं कि ये जो protein synthesis का काम होगा, जो प्रोटीन को प्राप्त करना, प्रोटीन को बनाने का जो पूरा process होगा, ये पूरा process किया जाता है dna के द्वारा। और dna खुद ब खुद इस process को बिल्कुल नहीं करता है। तो dna यहाँ पे मदद लेता है हमारे आरएनए की, और dna क्या करता है, dna आरएनए को अपना जेनेटिक इन्फॉर्मेशन देता है, यानी कि कुछ कोड दे देता है कि भाई ये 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 रहे कोड और इन कोड का यूज करके तू जा प्रोटीन को बना ले। तो central dogma ये protein synthesis का process है। central dogma के अंदर जो dna होता है वो जेनेटिक इंफॉर्मेशन को ट्रांसफर करता है आरएनए के पास, ताकि आरएनए जो होता है वो प्रोटीन को बना ले। एंड अब अगले पॉइंट में आपको ये बताना है कि जो dna होता है, dna के अंदर प्रोटीन को बनाने का पूरा process, पूरी विधि जो होती है वो उसके अंदर स्टोर होती है। प्रोटीन बनाने का काम करेगा हमारा राइबोसोम, और जो आरएनए होगा वो मैसेंजर का काम करेगा। dna के पास जो प्रोटीन बनाने का जो फॉर्मूला है उस फॉर्मूले को वो वहां से dna के पास से उठाएगा और राइबोसोम के पास लाके रख देगा। एंड अब ये जो central dogma है, जो प्रोटीन बनाने का process है, ये पूरा तीन स्टेप में चलता है। पहला स्टेप है, इसका नाम है ट्रांसक्रिप्शन, एंड सेकेंड स्टेप है उसका नाम है translation, एंड थर्ड स्टेप होता है जिसे हम लोग कहते हैं Translocation. देखिए यहाँ पे थोड़ा स्पेलिंग मिस्टेक हुआ है। प्रोटीन बनाने का यहाँ पे टोटल तीन तरीका होता है, ट्रांसक्रिप्शन, translation एंड Translocation. तो आइए फटाफट से एक एक को पकड़ते हैं और समझते हैं कि हर एक पर्टिकुलर स्टेप में क्या-क्या चीजें होने वाली हैं। पहले हम लोग बात करेंगे ट्रांसक्रिप्शन की। बेसिकली जो dna होता है, dna के अंदर बहुत सारे जेनेटिक कोड होते हैं। ये आप देख सकते हैं यहाँ पे कोड दिखाया हुआ है A T G C G C A T A T G C. तो ये जो पूरा है इसे ही हम लोग कहते हैं जेनेटिक कोड, जेनेटिक इंफॉर्मेशन। इसी इंफॉर्मेशन का यूज करके जो हमारा dna है वो mRNA को बनाने वाला है। ठीक है, तो mRNA को बनाने का जो process है वो यहाँ पे होने वाला है अभी। अब ये जो पूरा process होने वाला है mRNA को बनाने का dna के द्वारा, ये पूरा प्रोसेस होता है न्यूक्लियस के अंदर। ये जो पूरा पूरा दिख रहा है आपको, ये पूरा सेल है और इस सेल के अंदर ये देखिए छोटा सा न्यूक्लियस है, इसके अंदर यहाँ पे एमआरएनए बनने वाला है। तो ट्रांसक्रिप्शन का डेफिनेशन क्या होगा? ट्रांसक्रिप्शन का डेफिनेशन होगा कि mRNA is produce as per the sequence of nucleotide on DNA. बहुत सारे न्यूक्लियोटाइड जब आपस में जुड़ जाते हैं प्रॉपर अरेंजमेंट में तो पूरा का पूरा डीएनए बन जाता है, और उसी न्यूक्लियोटाइड के द्वारा जब एमआरएनए बनाया जाता है तो उस प्रोसेस को हम लोग कहते हैं ट्रांसक्रिप्शन। हम लोग जब डीएनए के बारे में पढ़े तो तुम लोग को बताया था कि ये जो ऊपर का स्टैंड होता है इसको हम लोग बोलते हैं कोडिंग स्टैंड, और जो नीचे का स्टैंड होता है इसको हम लोग बोलते हैं टेम्पलेट स्टैंड। एंड ये जो प्रोसेस होता है एमआरएनए को बनाने का, ये दोनों स्टैंड द्वारा नहीं बनाया जाता है, ये खाली एक ही स्टैंड द्वारा बनाया जाता है एंड वो है टेम्पलेट स्टैंड। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे लिखा हुआ है कि वो डीएनए के एक ही स्टेप से बनेगा टेम्पलेट स्टैंड से, और उसका यूज करके एमआरएनए जो होगा वो बनाया जाएगा। तो सवाल उठता है कि यार ये डीएनए जो होता है ये तो हेलिकल स्ट्रक्चर होता है, ये सीढ़ी जैसा होता है, लैडर जैसा होता है, ये बीच में इतना मोटा कैसे हो गया, ये इतना खूब कैसे गया? तो ये जो हमारा डीएनए है ये मोटा ऐसे हुआ है क्योंकि इसके अंदर हमने आरएनए पॉलीमरेज नाम का एक मटेरियल डाल दिया है। जैसे अपने पास चना होता है, बादाम होता है, तो अपन क्या करते हैं उसको रात में पानी में भिगो देते हैं एंड सुबह वो ज़्यादा मोटा हो जाता है। जैसे ही हम लोग इसके अंदर आरएनए पॉलीमरेज डाल देंगे, ये जो डीएनए होगा ये ज़्यादा मोटा हो जाएगा और फूक जाएगा, और उसी के अंदर यहाँ पे डीएनए के स्ट्रैंड की इंफॉर्मेशन कॉपी करके जो एमआरएनए होगा ये बनेगा। यहाँ पे देखिए बहुत सारे बच्चे यहाँ गलती ये कर देते हैं कि वो लोग इसको डीएनए का स्ट्रैंड बोलते हैं, जबकि इसको स्ट्रैंड नहीं बोलते। इसका जो स्पेलिंग होता है वो कुछ इस प्रकार से होता है, स्ट्रैंड होता है, उसको हम लोग स्ट्रैंड बोलते हैं। यहाँ पे आरएनए पॉलीमरेज का यूज करके हम लोग डीएनए के टेम्पलेट स्ट्रैंड पे जो इंफॉर्मेशन है उस इंफॉर्मेशन का कॉम्प्लीमेंट्री पेयर एमआरएनए को बना देंगे यहाँ पे, ठीक है। अब जैसे ही यहाँ पे ट्रांसक्रिप्शन का प्रोसेस समाप्त होगा वैसे ही हम लोग को यहाँ पे एमआरएनए बन के दिखने वाला है। और अब जैसे ही न्यूक्लियस के अंदर वो बन जाएगा, अब सारी इन्फॉर्मेशन को न्यूक्लियस से लेके अब वो बाहर निकलेगा। ओवरऑल अब मैं यहाँ बोल सकता हूँ कि आप लोग को ट्रांसक्रिप्शन समझ गया है। अब जो दूसरा स्टेप था वो है ट्रांसलेशन। तो आइए फटाफट से हम लोग ट्रांसलेशन की बात करते हैं कि ट्रांसलेशन में क्या होता है एंड कैसे होता है। एंड अब जो एमआरएनए बना है न्यूक्लियस के अंदर, अब वो बाहर आएगा और वो साइटोप्लाज्म के अंदर घुसेगा। बेसिकली जो साइटोप्लाज्म होता है, साइटोप्लाज्म के अंदर यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम नाम का एक ऑर्गन होता है। बेसिकली इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम दो प्रकार के होते हैं, एक रफ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होता है और एक स्मूथ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होता है। ये सब आप लोग नाइन्थ में पढ़ रखा होगा। जैसे बर्गर के ऊपर तिल होता है तो जब छुएंगे हम लोग उसको तो वो हमको रफ लगता है। उसी प्रकार से ये जो इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, ये इसके ऊपर ये आर आर एन ए प्रेजेंट है। हाँ, राइबोसोम वाले आरएनए को आर आर एन ए कहते हैं हम लोग, राइबोसोमल आरएनए। तो राइबोसोमल आरएनए के प्रेजेंट होने की वजह से इसको जब हम लोग टच करेंगे तो ये हमको रफ लगेगा। सो यहाँ पे एमआरएनए सबसे पहले जो न्यूक्लियस के अंदर बना है वो अब आ जाएगा साइटोप्लाज्म के अंदर। साथ ही साथ में जैसे ही वो साइटोप्लाज्म के अंदर आएगा वो डीएनए का कोडेड मैसेज भी यहाँ पे साइटोप्लाज्म के अंदर लेके आने वाला है। अब जो हमारा राइबोसोमल आरएनए होगा उसको जेनेटिक कोड मिल जाएंगे एमआरएनए से, एंड, एंड वो जो आरआरएनए होगा, आरआरएनए इस तरीके से कुछ स्ट्रक्चर बना लेगा, वो तीन तीन न्यूक्लियोटाइड का ग्रुप बना लेगा एंड उस तीन तीन न्यूक्लियोटाइड के ग्रुप को हम लोग बोलते हैं ट्रिपलेट कोडॉन। एंड इस तरीके से वो ट्रिपलेट कोडॉन्स को बना लेगा और हर एक ट्रिपलेट कोडॉन पे एक एक अमीनो एसिड आके जुड़ने वाला है। बताता हूँ मैं क्या होता है अमीनो एसिड अभी। तो यहाँ पे बस इतना समझ लो कि जो आर आर एन ए था, आर आर एन ए ने मैसेज ले लिया एमआरएनए से और वो तीन तीन के ग्रुप में टूट गया। अब यहाँ पे जितने भी ट्रिपलेट कोडॉन बने हुए हैं ये सारे ट्रिपलेट कोडॉन एक एक अमीनो एसिड से जुड़ने वाले हैं। बेसिकली हमारे पूरे धरती पे टोटल 20 प्रकार के अमीनो एसिड होते हैं। जैसे हमारे अल्फाबेट में एबीसीडी में टोटल 26 लेटर होते हैं और उन्हीं लेटर का यूज करके हम लोग लाखों करोड़ों शब्द बनाते हैं। उसी तरीके से हमारे पास पूरी धरती पर टोटल 20 प्रकार के अमीनो एसिड हैं एंड उसी 20 प्रकार के अमीनो एसिड का यूज करके हम लोग बहुत से अलग अलग प्रकार के अमीनो एसिड को बनाते हैं। तो यहाँ पे हर एक ट्रिपलेट कोडॉन को एक एक अमीनो एसिड आके जुड़ने वाला है। अब सवाल उठता है कि यार ये अमीनो एसिड को लेके कौन आएगा? जैसा एमआरएनए का मैसेज होगा उसके हिसाब से जो हमारा टीआरएनए होगा, आखिरी वाला आरएनए, ट्रांसफर आरएनए, अब ये जो टीआरएनए होगा वो अमीनो एसिड को साइटोप्लाज्म में से लेके इसके ऊपर डिपॉजिट करेगा, ट्रिपलेट कोडॉन के ऊपर लाके वो डिपॉजिट करेगा। ये देखिए यहाँ पे ये जो ये अमीनो एसिड है हमारा वो इस प्रकार के ट्रिपलेट कोडॉन पे आके जमा हुआ है। ऐसे ही एक और आएगा वो दूसरे वाले पे जुड़ेगा, ऐसे ही एक और आएगा वो तीसरे वाले पे जुड़ेगा। तो जैसे जैसे एमआरएनए का मैसेज है उस प्रकार से जो हमारा ट्रांसफर आरएनए है, टीआरएनए है, वो अमीनो एसिड को सप्लाई करेगा आरआरएनए को। एंड अब बात करते हैं आखिरी प्रोसेस जिसका नाम है Translocation. तो आइए देखते हैं Translocation में क्या होगा। देखिए जो अमीनो एसिड है उसको लेके आने का काम करेगा टीआरएनए, और ये हर एक अमीनो एसिड एक दूसरे से जुड़ेंगे पेप्टाइड बॉन्ड के द्वारा। ये पूरा प्रोसेस किया जाएगा टीआरएनए के द्वारा आरआरएनए के साथ। यहाँ पे देखिए टीआरएनए और एमआरएनए का कैसे कॉम्प्लीमेंट्री सीक्वेंस बना हुआ है। एक कोडॉन है तो ऊपर का एंटी कोडॉन है, A U G C C U G C A U G C A U G C, इस प्रकार का कोड होता है, उल्टा कोड बनता है, अपोजिट कोड। तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे हमारा जो अमीनो एसिड है वो आके पहले ट्रिपलेट कोडॉन पे जुड़ा हुआ है। अब जैसे ही Translocation का process स्टार्ट होता है, यहाँ पे जो राइबोसोम होगा वो मूव करेगा एक एंड से दूसरे एंड पे। यहाँ पे देखिए यहाँ पे जो पहला अमीनो एसिड था वो पहला पेप्टाइड बॉन्ड बना के निकल गया, और अब यहाँ पे दूसरे अमीनो एसिड आए हुए हैं और तीसरे आए हुए हैं। धीरे धीरे जैसे यहाँ पे एडिंग होते जाएगा अमीनो एसिड का, वैसे वैसे ये इधर से निकलते चले जाएंगे, यहाँ से जुड़ना शुरू हो जाएगा और यहाँ से ये निकलना शुरू हो जाएंगे। कहने का मतलब यह है कि ये जो राइबोसोम है यहाँ पे वो तीन तीन के हिसाब से आगे बढ़ रहा है। एंड इसी प्रोसेस को हम लोग कहते हैं Translocation. मतलब यहाँ पे जो लोकेशन है वो चेंज हो रही है, इसलिए इसको बोलते हैं Translocation. और जो ट्रांसलेशन वाला प्रोसेस था उसको हम लोग ट्रांसलेशन इसलिए बोलते थे क्योंकि वहां पे एमआरएनए का जो मैसेज था वो आरआरएनए के द्वारा ट्रांसलेट किया जा रहा था। जो आरआरएनए था वो एमआरएनए के द्वारा लाए गए मैसेज को ट्रांसलेट कर रहा था अपने लैंग्वेज में और समझ रहा था कि भाई ये जो एमआरएनए है वो क्या मैसेज लेके आया है। जैसे ही पेप्टाइड बॉन्ड बन जाएंगे, इसी पेप्टाइड बॉन्ड को हम लोग कहते हैं प्रोटीन। तो धीरे धीरे यहाँ पे पूरा पेप्टाइड बॉन्ड बन जाएगा। तो हम लोग पेप्टाइड बॉन्ड बना क्यों रहे हैं? बेसिकली जो पेप्टाइड बॉन्ड होता है इसी बॉन्ड के अंदर पूरी प्रोटीन भरी होती है, पूरी एनर्जी जो होती है इसी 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 पेप्टाइड बॉन्ड के अंदर होती है। तो यहाँ पे ऐसे एक पेप्टाइड बॉन्ड नहीं बनेंगे, ऐसे मल्टीपल पेप्टाइड बॉन्ड बनेंगे, तो हम लोग उसे कहेंगे पॉलीपेप्टाइड चेन। जब बहुत सारे ऐसे पेप्टाइड बॉन्ड बन जाएंगे, ऐसे बहुत सारे पेप्टाइड चेन बन जाएंगे, तो उसे हम लोग बोलेंगे पॉलीपेप्टाइड चेन, और उसी को हम लोग बोलते हैं प्रोटीन। एंड ये जो पेप्टाइड बॉन्ड को बनाने का जो प्रोसेस चलता है, इसी प्रोसेस को हम लोग कहते हैं protein synthesis, और दूसरे शब्दों में कहें तो इसी प्रोसेस को हम लोग कहते हैं central dogma. तो I hope यहाँ पे आप लोगों को central dogma का प्रोसेस समझने में ज्यादा तकलीफ नहीं हुई होगी। जिस प्रकार से हमने यहाँ पे स्क्रीन पे आपको दिखाया है, इसी प्रकार से आप भी अपने एग्जाम में लिखिए, आपको एक भी मार्क्स नहीं कट होगा, आपको पूरा मार्क्स मिलेगा। अगर पाँच मार्क्स रहेगा तो टीचर आपको खुशी के मारे छः सात मार्क्स दे सकती है, ऐसा भी चांसेस है यहाँ पे। एंड डायग्राम बनाना बिल्कुल मत भूलिए, डायग्राम साथ में आप बनाते जाइए। डायग्राम अगर आपने मिस कर दिया तो आप बहुत सारी चीज़ों को मिस कर जाएंगे। एंड अगर आप लोग वीडियो में बताए गए किसी बात से असहमत हैं तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, आपके कमेंट का प्रॉपर रिप्लाई आपको शीघ्र शीघ्र मिल जाएगा। अगर आप लोग को हमारी वीडियो से कुछ वैल्यू सीखने मिली है तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब करो। इसके आगे के कंसेप्ट आपको अगले वीडियो में मिल जाएंगे। Thank you for watching. जय हिंद।